हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज हम क्लास सेकंड की NCERT English book Marigold की यूनिट एट का एक चैप्टर करेंगे जिसका नाम है the Mumbai musician. तो चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम इसके कुछ वर्ड भी निकल लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला वर्ड है टायर्ड। टायर्ड मीन्स होता है थका हुआ। सेट ऑफ यानी यात्रा आरंभ करना। डस्टी यानी धूल भरा। डिलिशियस यानी स्वादिष्ट। घोस्ट भूत। स्केयर यानी डरा देना। म्यूजिशियन यानी संगीतकार। पीप यानी छिपकर देखना या ताका झांकी करना। सैक्स यानी बोरे, जो जूट के बोरे होते हैं। शुगर कैन गन्ना और कॉर्न होता है भुट्टा। तो चलिए स्टोरी स्टार्ट करते हैं। तो देखिए बुक का इस, इस चैप्टर का नाम है the Mumbai musician. Musician का मतलब होता है संगीतकार यानी बाजा बजाने वाले। तो चलिए स्टोरी पढ़ते हैं। Once upon a time there lived a donkey named Gopu. He had work for many year in house of a farmer. बहुत साल, एक टाइम की बात है, वंस अपॉन अ टाइम यानी कि एक बार की बात है, there lived a donkey, एक डोंकी रहता था। डोंकी यानी कि गधा कहते हैं जिससे हम, नेम्ड गोपू, जिसका नाम था Gopu. He had work for many year in the house of a farmer. उसने वो उसने क्या बहुत साल, मैनी ईयर्स एक फार्मर के घर में वर्क यानी कि काम किया। एक किसान के घर में उसने कई सालों तक काम किया। He had carried many heavy sacks of corn and sugar cane from from factory from farm to the factory. तो वो क्या करता था, उसका जो काम था, he had carried, carried यानी कि ले जाना, एक जगह से दूसरी जगह ले जाना। कैरिड मैनी हैवी, हैवी यानी कि बहुत ही भारी, जो कि हैवी होता है वजन में। सैक्स यानी आपको पहले बताया था बोरे, ऑफ कॉर्न, कॉर्न यानी भुट्टे, और शुगर कैन यानी मक्के और गन्ने के जो बोरे होते थे वो उसका काम था उनको फार्म से, फार्म यानी खेतों से फैक्ट्री तक ले जाना, ताकि शुगर कैन की यानी कि गन्ने की से चीनी बनाई जा सके और कॉर्न से जैसे कि पॉपकॉर्न बनते हैं या फिर कोई भी अदर्स जो भी प्रोडक्ट हैं वो वहाँ पर फैक्ट्री में बनाए जाते हैं। तो उस डोंकी का काम था कि उस किसान के खेत से उन सामानों को फैक्ट्री तक पहुँचाना। He was now very tired and old. अब वो क्या हो चुका था, बहुत ही थक गया था और बहुत काफ़ी बूढ़ा हो चुका था, क्योंकि कई सालों से वो काम कर रहा था, इसलिए वो काफ़ी थक गया था और बूढ़ा हो चुका था। तो फिर देखिए, the farmer said to Gopu. तो एक दिन जो फार्मर था, किसान था, उसने गोपू से कहा, you are a good donkey, तुम एक बहुत अच्छे डोंकी हो, बहुत अच्छे गधे हो। Take this sack of corn and go and see the world before you become too old. ने कहा कि take this sack of corn, तुम ये कॉर्न का यानी कि मक्के का बोरा अपने साथ ले जाओ, एंड गो जाओ, एंड सी द वर्ल्ड और दुनिया को देखो, बिफोर, इससे पहले यू बिकम टू ओल्ड, इससे पहले कि तुम काफ़ी बूढ़े हो जाओ, जिससे कि तुम चल फिर ना सको, इतने बूढ़े हो जाओ, इससे पहले कि तुम मेरी तरफ से ये कॉर्न का, मक्के का बोरा ले जाओ और दुनिया को देखो, यानी कि बाहर की दुनिया तुम देखो। Gopu smile and said good bye. Gopu smile, Gopu ने स्माइल किया और उसने फार्मर को गुड बाय कहा, यानी अलविदा कहा। He set off toward the city of Mumbai. He set off, मैंने आपको बताया सेट ऑफ का मतलब यात्रा आरंभ करना, तो उसने अपनी यात्रा आरंभ करी टुवर्ड यानी किस तरफ, द सिटी ऑफ मुंबई, जो मुंबई शहर था उसकी तरफ उसने अपनी यात्रा शुरू करी। किसने? डोंकी ने। I am good at music, I will go Mumbai and be a musician there. तो उसने कहा I am good, मैं म्यूजिक में बहुत अच्छा हूँ, यानी कि मैं बहुत अच्छा गाता हूँ। And I will go to Mumbai, और मैं मुंबई जाऊँगा। And be a musician there, और मैं वहाँ जाके एक म्यूजिशियन बनूंगा, एक संगीतकार बनूंगा। किसने कहा? गधे ने कहा। उसने डिसाइड किया कि मैं मुंबई जाऊंगा। On the way he met a dog, बोले रास्ते में ही मेट, मीट, मेट की सेकंड वन, रास्ते में उसको एक डॉग मिला, एक कुत्ता मिला। अब देखिए फिर क्या हुआ। अब उस डॉग ने कहा where are you going, ask Dopu. तो गोपू था डोंकी और ये डोपू कौन है? डॉगी का नाम है डोपू। तो डोपू ने उससे कहा कि वेयर आर यू गोइंग, तुम कहाँ जा रहे हो? I am going to Mumbai to be a musician, would you like to come too, ask Gopu. तो गोपू ने कहा I am going to Mumbai, मैं मुंबई जा रहा हूँ, टू बी अ म्यूजिशियन, एक म्यूजिशियन बनने के लिए, संगीतकार बनने के लिए मैं मुंबई जा रहा हूँ। Would you like to come too, तो क्या तुम मेरे साथ आना पसंद करोगे, तुम भी मेरे साथ आना पसंद करोगे? आस्क गोपू। गोपू ने कहा yes I would, reply Dopu. तो डोपू ने कहा यस, हाँ मैं आना चाहूँगा। Off went two friends on the dusty road to the Mumbai. अब उसके बाद क्या, वो दोनों दोस्त उस धूल भरी रोड में मुंबई की तरफ चल पड़े। कौन? गोपू और डोपू, यानी कि एक डोंकी और एक doggy. They saw a ball of fur in middle of the road. तो उन्होंने रास्ते में, यानी middle of the road, road के बीच में एक फर, फर आपको पता होगा सॉफ्ट जो बाल होते हैं, जो कि जानवरों की बॉडी पे जो सॉफ्ट बाल होते हैं उनको कहते हैं फर। तो एक फर की एक गोल सी बॉल को उन्होंने मिडिल रोड के, सड़क के बीच में देखा। Who are you, they ask. तो उन्होंने कहा कि तुम कौन हो? I am a furry, the cat said, said the cat. तो वो जो गोल बॉल थी वो कौन थी? एक कैट थी। कैट गोल करके ऐसे बैठी हुई थी। तो उसने कहा ये I am फरी, मेरा नाम फरी है। उस बिल्ली ने कहा।
Would you like to come with us become a musician ask Gopu and Dopu together. तो गोपू और डोपू ने एक साथ कहा कि would you like to come with us, क्या तुम हमारे साथ आना पसंद करोगी, टू बिकम अ म्यूजिशियन, हम क्यों एक म्यूजिशियन बनने के लिए जा रहे हैं, एक संगीतकार बनने के लिए जा रहे हैं, क्या तुम हमारे साथ आना पसंद करोगी। ये देखिए यहाँ पर है गोपू और डोपू, और जो ये नीचे बैठी है ये है फरी। फरी कौन है? कैट है। तो इन दोनों ने इससे पूछा। अब देखिए कैट ने क्या रिप्लाई किया, तो कैट ने कहा oh I would love to come along reply Furry. तो कैट ने कहा oh I would love to come along reply, उसने कहा मुझे तुम्हारे साथ आने में बहुत बहुत अच्छा लगेगा, I love to come. So off went they three together to become, अब उसके बिकम म्यूजि-, Mumbai Musicians. तो उसके बाद वो तीनों कहाँ चलने लगे, एक साथ मुंबई में म्यूजिशियन बनने के लिए, संगीतकार बनने के लिए चलने लगे। फिर देखिए क्या होता है। Soon they met Coco, Kuku the cock. तो जल्दी वो एक कुकू से मिले। कुकू कौन थी? एक कॉक। कॉक कौन होता है? एक मुर्गा, जैसे कि हैन मुर्गी होती है, कॉक होता है मुर्गा। ये देखिए मुर्गा है। I love music and wish to join your band. तो उसने कहा कि मुझे म्यूजिक बहुत पसंद है, यानी कि मुझे संगीत बहुत पसंद है, and wish to join your band, और मैं तुम्हारे में ये मेरी ये इच्छा है कि मैं तुम्हारी बैंड को ज्वाइन करूं। किसके बैंड को? गोपू, डोपू और फरी के बैंड को। किसने कहा? कॉक ने। अब उसके बाद क्या हुआ? They all reached a house with a light light they were tired. अब वो they all reached a house, अब वो तीनों के तीनों कहाँ गए? एक घर में पहुंच गए विथ अ लाइट, जहाँ पर की क्या थी, खूब रोशनी थी। They were tired and hungry. अब वो दो सब, वो सभी क्या हो गए थे चारों, they were tired and hungry, बहुत थक गए थे और भूखे भी थे। कौन? वो चारों। वो चारों कौन कौन थे? वो थे गोपू, डोपू, फरी और Cock. They peeped in through the windows. अब वो क्या करने लगे? And saw a table with a delicious food. They peeped यानी कि वो ताका झांकी करने लगे, यानी छिपके अंदर देखने लगे, थ्रू द विंडो यानी कि खिड़की से अंदर देखे, देखने लगे। और उन्होंने क्या देखा टेबल पे? टेबल पे उन्होंने देखा विथ अ डेलिशियस फूड, उन्होंने वहां देखा कि एक टेबल पे बहुत ही स्वादिष्ट भोजन लगा हुआ है। They decided to sing to let the people inside know that know that they were musician. तो they decided, तो उन्होंने ये फैसला किया, they decided उन्होंने फैसला किया टू सिंग, गाना गाने का फैसला किया, जिससे कि द पीपल, जो लोग अंदर थे इनसाइड, उनको ये पता चल सके know that they were musician कि उनको ये पता चल सके कि वो एक म्यूजिशियन है। उन्होंने ये सोचा कि अंदर तो बहुत उनको भूख लगी हुई थी तो उन्होंने सोचा कि हम लोग सभी बाहर से गाना गाना स्टार्ट करते हैं ताकि अंदर जो लोग हैं उन्हें मालूम चले कि हम म्यूजिशियन हैं। क्योंकि जब भी कोई गाना बजाने वाला आपके दरवाजे पे आता है तो वो कैसे बजा, बताता है? वो गाना गा के या फिर अपना जो इंस्ट्रूमेंट है उसको बजा के ये बताता है कि मैं ये गाना गाने वाला हूँ। तो इसलिए उन लोगों ने डिसाइड किया है कि हम भी ये गाना गाएंगे। अब फिर देखिए फिर क्या हुआ। अब देखिए ये सभी लोग क्या गाना गाने लग गए हैं। कौन कौन है? ये डोंकी है, कैट है, डॉग है, तो सभी लोग ये क्या है अपना गाना गाने लगे और ये घर के अंदर कुछ लोग हैं। अब ये सब अपने एक साथ गाना गाएंगे तो आवाज़ कैसी आएगी, आप इमेजिन कीजिए कैसी डरावनी आवाज़ निकलेगी अगर ये सभी लोग एक साथ गाने लगे तो। तो ऐसे ही हुआ। दे सैंग, उन्होंने गाया। The people inside thought that ghost had come to scare them. तो जो लोग थे अंदर, पीपल इनसाइड, उन्होंने ये सोचा डैट घोस्ट यानी कि जो भूत हैं, घोस्ट मीन्स होता है भूत, केम टू स्केयर देम, वो आ गए हैं और उनको डरा रहे हैं, यानी कि भूत आ गए हैं क्योंकि उसमें एक साथ डोंकी की आवाज़ आई, ढैंचू ढैंचू, बिल्ली ने अपना मोमो स्टार्ट किया, डॉगी ने अपना बू बू, तो वो सारी आवाज़ें ऐसे आई तो लोग डर गए, उन्होंने सोचा कि भूत आ गए। They ran away as fast as they could, तो वो सभी वहाँ से भागे, रेन अवे वहाँ से भागे जितनी तेज़ी से वो भाग सकते थे। कौन? वो लोग जो अंदर थे। Gopu Dopu and Fari went into the house. अब गोपू डोपू और फरी ये सभी लोग कहाँ गए? वेंट इनटू द हाउस, अपने उस घर के अंदर गए। एंड एट द फूड, और उन्होंने सारा खाना खाया। Till they could eat no more, इतनी तब तक खाया जब तक कि उनका पेट भर नहीं गया, जब तक कि वो सारा खाना वो उससे ज़्यादा नहीं खा सकते थे, यानी अपना पेट भरने तक उन्होंने खाना खाया। किसने? गोपू डोपू और फरी ने। तो ये थी हमारी स्टोरी the Mumbai musician. तो इसके देखिए कुछ न्यू वर्ड हैं, tired musician, peeped, delicious, ghost और स्केयर। का अर्थ आपको बताया था। टायर्ड यानी थका हुआ, म्यूजिशियन यानी संगीत का, पीप्ड यानी ताका झांकी करना, डिलिशियस यानी बहुत ही स्वादिष्ट, घोस्ट भूत और स्केयर यानी डरा देना। तो ये थी हमारी आज की स्टोरी the Mumbai musician. तो अगले नेक्स्ट पार्ट में हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।